नमस्ते दोस्तों, मैं सरोज आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे चैनल Saroj Ka Kitchen में। आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए कटहल की ऐसी सब्ज़ी जिसके आगे आपको मटन चिकन भी फेल लगेगा। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आपने मेरे तरीके से बना लिया एक बार तो इसे आप बार बार ऐसे ही बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ मैंने लिया है 400 ग्राम कटहल और इसको हम क्या, यहाँ मैंने पानी लिया है इसमें, तुरंत ही हम काट कर पानी में डालते जाएँगे। यहाँ मैंने ऑयल लिया है, हाथ में लगा लेंगे ताकि इसमें का जो लस्सा होता है वो हमारे हाथों में और चाकू में चिपके ना, तो अच्छे से ऑयल लगा लेंगे। अब हम कटहल को काट लेंगे बीच में से ताकि हमें कटहल छीलने में आसानी हो। तो इसी तरह हम अपने कटहल को छोटे छोटे पीसेस में कट करेंगे जिससे आसानी से ये छिल जाए। अब जो नीचे वाला ग्रीन पार्ट है उसको हम छीलेंगे सावधानी से ताकि हाथ कटे ना। इसी तरह हम कटहल को छील कर तुरंत पानी में डालेंगे, वरना कटहल क्या होता है, काला पड़ने लगता है। तो तुरंत ही आप छिलके उतारिए और पानी में डालते जाइए। इसी तरह हम सारे कटहल को अपने छील लेंगे। नीचे का जितना ग्रीन वाला पार्ट है हम निकाल लेंगे। ये देखिए, इसी तरह सारे कटहल को हम छील करके तैयार करेंगे। यहाँ मैंने सारे कटहल को छील लिया है। अब हम क्या करेंगे, कटहल के थोड़े छोटे छोटे पीसेस करेंगे। आप अपने हिसाब से छोटे बड़े पीस कट कर सकते हैं। ये देखिए, इसी तरह का हम सारे कटहल काट लेंगे। ये बीच वाला जो पार्ट होता है थोड़ा सा हार्ड होता है, तो आप चाहें थोड़ा काट के निकाल दीजिए, लेकिन मैं नहीं निकालूंगी, मैं ऐसे ही काट दूँगी। अब इसको हम दो तीन पानी धो लेंगे। ये देखिए, मैंने दो तीन पानी धो लिया है। अब इसको हम डालेंगे प्रेशर कुकर में उबालने के लिए। आप इसको ऐसे भी उबाल सकते हैं, पर थोड़ा टाइम लगेगा। कुकर, कुकर में उबालने से आपका जो टाइम है थोड़ा बच जाएगा, कुकिंग टाइम। यहाँ मैंने पानी डाला है, इसमें नमक डाल देंगे आधी चम्मच, आधी चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर और पानी डाल करके इसको हम उबालेंगे। यहाँ मैंने पानी डाल दिया है। अब इसको हम तीन सीटी या चार सीटी उबालेंगे, हमें बहुत ज़्यादा नहीं उबालना है। ये देखिए, मैंने अपने कटहल को उबाल लिया है। अब छान कर इसको हम एक बाउल में निकाल लेंगे सारे कटहल को। ये देखिए, मैंने कटहल को छान के निकाल लिया है। अब इसे थोड़ा हम ठंडा होने देंगे। आप देख सकते हैं कटहल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं हुआ है, बस इतना ही पकाना है, थोड़ा सा हार्ड है। और बाकी का जो कुकिंग है हम आगे कर लेंगे। यहाँ मैंने फिर से गैस पे कुकर चढ़ाया है, उसमें तेल डालेंगे। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। मैंने सरसों का तेल लिया है, आप इसकी जगह कोई भी तेल ले सकते हैं, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगी कि आप सरसों का तेल लें, उसमें बहुत ही अच्छा बनता है ये kathal ki Sabji। अब कटहल डाल देंगे और इसको अच्छे से हम फ्राई करेंगे जब तक कटहल का जो कलर है थोड़ा चेंज नहीं हो जाता। इसे हम हाई फ्लेम पे या लो मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई कर लेंगे, क्योंकि मैंने पहले ही कटहल को हमने उबाल लिया है तो उतना ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो ये देखिए कटहल का बहुत ही प्यारा कलर आ चुका है, इसको हम निकाल लेंगे प्लेट में या बाउल में। तो यहाँ मैंने सारे कटहल को निकाल लिया है, ये देखिए। अब इसको साइड में रखेंगे, उसी ऑयल में हम डालेंगे कुछ खड़े मसाले। आप तेल अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है जीरा, काली मिर्च, सूखी लाल मिर्च, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, दो तेज़पत्ता। अब सारे खड़े मसाले डालकर थोड़ा देर हम भून लेंगे, कम से कम दस सेकंड तक। यहाँ पर मसालों को भून लिया है। ये भी डालेंगे हम लहसुन की कलियाँ। यहाँ मैंने लहसुन के लिए बिना कूटे हुए डाली, क्योंकि हम आगे इसे मैश कर देंगे जब मसाले अच्छे से पक जाएंगे तो। ऐसे ही लहसुन के लिए डालिएगा आप। यहाँ मैंने डाल दिया है। कटी हुई अदरक, अदरक डाल देंगे बारीक चॉप किया हुआ। इस थोड़ी देर भूनेंगे हम। साथ ही में डालेंगे हम हरी मिर्च और प्याज एक ही साथ। प्याज की क्वान्टिटी आपको इस रेसिपी में ज़्यादा रखनी है। अब इसे ऐसे ही हम भुनेंगे। तो ये देखिए प्याज थोड़े से सॉफ्ट हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है हमें। ये भी डाल देंगे हम टमाटर। यहाँ मैंने दो टमाटर को बारीक चॉप कर लिया है। यहीं भी डाल के स्वाद के अनुसार नमक, ताकि टमाटर जल्दी गल जाए। टमाटर जब तक गलता है हम एक मसाला तैयार कर लेंगे। फ्लेम को थोड़ा लो कर देंगे। मसाले के लिए कटोरी ले लेंगे। मसालों में यहाँ मैंने लिया है दो चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधी चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। इससे कलर अच्छा आ जाएगा सब्जी का। हल्दी पाउडर, गरम मसाला। अब पानी डाल के मसालों का हम घोल बनाकर तैयार करेंगे। इसमें जो मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाला है बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसके बिना बना सकते हैं। ये डालने से सब्जी का जो कलर है थोड़ा अच्छा आ जाता है। ये देखिए मैंने घोल बना के तैयार कर लिया। अब चलते हैं गैस की तरफ। टमाटर भी थोड़े सॉफ्ट हो चुके हैं जैसे कि आप देख रहे हैं। इसको एक बार हम कल से थोड़े मैश कर लेंगे। ये भी डाल देंगे अपना हम पेस्ट जो मैंने मसाले बना के रखा था। थोड़ा पानी डाल देंगे उसी कटोरे को, धो करके मसाले वेस्ट ना हो। तीन चार चम्मच पानी डाल देंगे। अब सारे मसालों को अच्छे से मिला लेंगे।
ये देखिए, अब हम क्या करेंगे, यहीं पे कुकर को बंद करेंगे और लो फ्लेम पे एक सीटी पका लेंगे, ज़्यादा नहीं, ताकि लहसुन जो हमारे हमने खड़े डाले हैं गल जाए। ये देखिए, मैंने एक सीटी लगाने के बाद गैस को बंद कर दिया था, कुकर ठंडा हो चुका था। अब गैस को हम चालू कर देंगे और मसाले को कलछे की मदद से हम मैश करेंगे ताकि जो हमने खड़े लहसुन डाले हैं अच्छे से मैश हो जाए और प्याज भी मैश हो जाए, ग्रेवी जैसा हो जाए। ये देखिए, मैंने चार से पाँच मिनट इसे मैश किया है। आप देख सकते हैं कि पहले से जो हमारी ग्रेवी है कितनी स्मूथ हो चुकी है। यहीं पर डाल देंगे अपना हम कटहल। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और दो तीन मिनट ऐसे ही भुनेंगे। दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब ये पानी डाल देंगे, हम वही पानी डालेंगे जो मैंने कटहल उबाला था। इसीलिए पहले आप कटहल को दो तीन पानी धो लें कि वही, क्योंकि हमें वही पानी इस्तेमाल करना है। अब गैस को हम बंद करेंगे फिर से। ये देखिए kathal ki Sabji, अब इसको बंद करेंगे और हम बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि हमने कटहल को फ्राई भी किया है और उबाला भी है, तो सिर्फ दो सीटी तक, दो सीटी हो चुका है, कुकर ठंडा हो चुका है, हम कुकर को खोल लेंगे। ये देखिए हमारी kathal ki Sabji कितनी टेस्टी बनके तैयार है। आप देख सकते हैं ये दिखने में ही कितना अच्छा लग रहा है। अगर आपने इसे एक बार बनाया तो बार बार इसे बनाना पसंद करेंगे। इसके आगे मटन और चिकन सारे फेल लगेंगे आपको। इसे आप गर्मा गर्म सर्व कीजिए। ये देखिए हमारे यहाँ पे रसीला कटहल की सब्ज़ी बनके तैयार है। तो एक प्लेट में सर्व करेंगे। अब इसको हम गार्निश कर लेंगे थोड़ा सा हरा धनिया से। आप हरा धनिया पहले भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं अभी डालूंगी इसमें। यहाँ मैंने थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है। तो तैयार है हमारा बहुत ही टेस्टी kathal ki Sabji। आप सब इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। और ट्राई करने के बाद अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। साथ ही में घंटी का बटन दबाते जाएं ताकि जब भी मेरा नया वीडियो आए सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो दोस्तों अगर आपको कोई भी ऐसी रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं कोशिश करूँगी शेयर करने के लिए। तो मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।